अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन दबा दीजिए और उसके बाद शेयर बटन दबाकर आप फैमिली, रिलेटिव्स और फ्रेंड्स को मेरा वीडियो शेयर कर दीजिए। राइट साइड वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन है, उसको दबा दीजिए। सब्सक्राइब बटन दबाने के बाद एक बेल आइकन आ जाएगा। बेल आइकन दबाने से आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे और उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाएगा।
मैंने पैन चढ़ा दिया है तेल गरम होने के लिए। पहले इसमें मैंने बारीक कटे हुए प्याज यहाँ पर डालूंगी और इसी के साथ ही बारीक कटे हुए capsicum भी डालूंगी। इसमें नमक आप थोड़ा सा कम डालिएगा, क्योंकि जब हम इसको stuffing करेंगे तो ऊपर चीज़ देंगे, चीज़ वैसे भी नमकीन होता है, तो नमक इसमें आप पहले से कम ही डालिएगा। हल्का सा काली मिर्च का पाउडर। अब इसमें मैंने यहाँ पर पनीर को छोटे छोटे पीसेस में काट के रखे हैं। आप चाहे तो इसमें छेना भी डाल सकते हैं या फिर पनीर को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो मैं इसको भी इसके इसमें अब मैं आधा कप दूध डाल रही हूँ और इसी को इसी में मीडियम पर रख के मैं तब तक पकाऊंगी जब तक ये दूध इसके अंदर सोख। दूध अभी कम हो चुका है। अब इसमें मैंने किशमिश को हाफ्स में काट दिए हैं। अब इन सारे किशमिश को इसके अंदर डाल देंगे और इसको थोड़ा थोड़ा मसल देंगे ताकि ये पनीर वगैरह हल्का सा इसमें टूट जाए। और दो मिनट ऐसे करके फिर इसको बंद कर देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए।
अब ये हो चुका है। अब इसको बंद कर देते हैं और आधा घंटा रख देते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए। हमारा मसाला एकदम से ठंडा हो चुका है। यहाँ पर मैंने capsicum लिए हैं। जो छोटे वाले capsicum हैं उसको मैंने ऊपर से काट दिए हैं इस तरह से, और बीच में से सारे बीज मैंने साफ कर दिए हैं। ये दोनों छोटे वाले थे, इसको मैंने ऊपर से काट दिया है और अंदर से सारे बीज साफ कर दिए हैं। ये मेरे पास एक बड़ा वाला capsicum था, इसको मैंने आधे से काट दिया और बीज के सारे बीज मैंने साफ कर दिए हैं। अब ये सारे मसाले इन सब में हम भर देंगे। इन सब में मैंने मसाले भर दिए हैं। मैंने यहाँ पर एक क्यूब चीज लिया है जिसको मैंने ग्रेट करके रखा था। अब इसको हम इसके ऊपर दे देंगे और इसके ऊपर का ढक्कन क्लोज कर लेंगे। इसके ऊपर इसी तरह खुले में ही हमें देना पड़ेगा क्योंकि इसके ऊपर का कवर हमने काट दिया है, तो ये इस तरह से रहेगा। आप इसको अगर microwave कर रहे हैं तो ये दस से बारह मिनट एक सौ अस्सी डिग्री में रख के इसको आप microwave कर सकते हैं। मैं यहाँ पर विदाउट microwave में pan में करूँगी इसको। यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई थोड़ा सा गहरा होता है इसका नीचे, तो हमारे capsicum नीचे गिरेंगे नहीं, तो इसीलिए मैंने इसको लिया है। आपका बेस अगर एकदम सीधा है तो फिर आप pan भी ले सकते हैं। हमें इसको तब तक पकाना है जब तक सारे capsicum अच्छे से नरम ना हो जाए, क्योंकि मसाले हमारे पहले से बन चुके हैं। अब इसके ऊपर हम जो ढक्कन देंगे वो एकदम टाइट वाला देंगे ताकि भाप बाहर ना जा सके।
आप देख सकते हैं चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है, मगर capsicum अभी भी सख्त है। तो इसको और पाँच से दस मिनट हम ऐसे ही बिठाएंगे जब तक ये capsicum अच्छी तरह से नरम ना हो जाए। मिनिमम ये पंद्रह से बीस मिनट लगता है पूरा capsicum को नरम होने में। अभी हमारा सिर्फ दस मिनट हुआ है और दस मिनट इसी तरह पंद्रह मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारा capsicum नरम हो चुका है और जितना भी ये हल्का सा सख्त है इसको ऐसे ही गरम में मैं ढक्कन देकर पाँच से दस मिनट रख दूंगी, तो उसी के अंदर ही ये गरम हो जाएगा। तो अब मैं फ्लेम ऑफ कर रही हूँ। से दस मिनट के बाद मैंने इसको निकाल दिया है। आप देख सकते हैं सारे capsicum अच्छे से नरम हो चुके हैं। ये देखिए फोर्क मैं अगर इसके अंदर डाल रही हूँ तो ये अच्छे से इसके अंदर घुस रहा है, तो इसका मतलब ये नरम हो चुका है। और आप नीचे की तरफ भी देखिए, ये रोस्ट भी अच्छे से हो चुका है। तो ये आपका स्टफ capsicum बन चुका।